Hello students, welcome to your e Vidyalaya the LearnAlaya. तो स्टूडेंट्स, एक और बहुत ही important potentially strong question from board point of view, यानी बोर्ड में maths के एग्जाम से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर, लेकिन इस क्वेश्चन में एक छोटा सा मिसप्रिंट है, पहले मैं वो करेक्ट कर देता हूं आपके लिए। ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, टू एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स प्लस में के, ये छोटा सा मिसप्रिंट था, तो अब यहां से इसको ऐसे कंटिन्यू करेंगे यहां से। और ये के की वैल्यू निकालने वाले या किसी वेरिएबल की वैल्यू निकालने वाले क्वेश्चंस बहुत रिपीटेडली पूछे जाते हैं, तो इसलिए इस पर फोकस थोड़ा सा ज्यादा है। और जिसमें alpha plus beta, alpha into beta यानी अल्फा बीटा इंक्लूड हो जाए वो ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए इन क्वेश्चंस को थोड़ा ध्यान से समझ के चलना, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, पोटेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बिना किसी देरी के फटाफट से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या है, if alpha and beta are the zeros of quadratic polynomial, polynomial ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। Find the value of k such that alpha plus beta whole square, ये कुछ भी नहीं यहां पर, minus alpha beta is equal to 24। तो क्वेश्चन ने क्या इंफॉर्मेशन दिया आपको, सिंपली आपके पास एक गिवन पॉलिनोमियल है, वो रहा two x square plus five x plus k, और एक सिचुएशन है जहां पर alpha plus beta whole square minus alpha into beta is equal to 24 है, और बोला है कि find the value of k, किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, के की वैल्यू। तो देखो ध्यान से क्या करेंगे, जो इंफॉर्मेशन, सबसे पहले आप ये देखो कि आपको फाइंड आउट क्या करना होता है, है ना। इस क्वेश्चन में आपको सिंपली फाइंड करना है के, ठीक है। फिर आप ये देखो कि आपको दिया क्या है, है ना। अब एक बहुत सिंपल सी बात यह है कि अगर मुझे के की वैल्यू फाइंड करनी है तो के का क्वेश्चन में होना मस्ट है, k has to be in the question ना, सॉल्यूशन का पार्ट बनाना पड़ेगा उसको। तो अगर मैं के को यहां पर देखूं तो इस पॉलिनोमियल के हिसाब से इसके कॉफिशिएंट में सेम कॉफिशिएंट और कांस्टेंट की फॉर्म में सी पे आ रहा है वो, समझ रहे हो। तो आप एक बात देखो, क्वेश्चन में हमें एक अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है, कैन वी फाइंड इट? जी हाँ, क्योंकि कॉफिशिएंट के हेल्प से हम ए बी और सी, है ना, सम ऑफ जीरोस यानी अल्फा प्लस बीटा और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस यानी अल्फा इंटू बीटा, ये दोनों फाइंड आउट कर पाते हैं। देखो ध्यान से क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास है, two x square plus five x plus k. यहां से मैं कॉफिशिएंट्स और कांस्टेंट की बात करूं तो ए की वैल्यू कितनी है टू, ठीक है, बी की वैल्यू कितनी है फाइव, और जो कांस्टेंट है सी की वैल्यू कितनी है k. Now I have A B and C, and the another situation that I have, जो हमारे पास सिचुएशन है वो ये है कि भाई alpha plus beta's whole square minus alpha into beta is equal to 24 है। तो क्या हम अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू नहीं फाइंड आउट कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। तो अगर मैं अल्फा प्लस बीटा निकालने जाऊं तो अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, माइनस बी अपॉन में ए। अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, माइनस बी अपॉन में ए। तो अगर मैं अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालता हूं तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हो जाएगी alpha plus beta is equal to minus b. B की वैल्यू कितनी है स्टूडेंट्स, माइनस का ये फाइव हो जाएगा, और अपॉन में कितना है ए, ए कितना है टू। और सिमिलरली अगर मैं अल्फा इंटू बीटा निकालने जाऊं which is product of zeros, तो वो क्या होता है सी अपॉन में, यानी अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा सी अपॉन में, और सी कौन है, सी है के।
और अपॉन में ए कौन है, टू। अब आप देखो जो अल्फा इंटू बीटा यहां पर है, इसमें के आ चुका है, अब के क्वेश्चन में आ जाएगा, है ना। तो अब मुझे बहुत ही सिंपली क्या करना है, इन वैल्यूज को इस इक्वेशन में जो हमें दी हुई है इसमें पुट कर देना है। यानी कि जो वैल्यू है alpha plus beta's whole square minus alpha into beta is equal to 24, मैं बस इसमें पुट कर दूंगा। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आ चुकी है already, minus five upon two whole square minus alpha into beta कितना है, के अपॉन में टू इज इक्वल टू कितना है, 24। समझ में आ रहा है? सिंपली नॉर्मल सिंप्लीफिकेशन करते हैं। 5 का स्क्वायर 25, 2 का स्क्वायर 4, है ना। और क्योंकि नेगेटिव वैल्यू की पावर इवन नंबर है, जब भी किसी नेगेटिव वैल्यू की पावर इवन नंबर होगी तो आंसर हमेशा किसमें आएगा, प्लस में। और अगर नेगेटिव वैल्यू की पावर ऑड नंबर होगी तो आंसर हमेशा किसमें आएगा, माइनस में नहीं, नेगेटिव आएगा, है ना। तो यहां पर माइनस है, माइनस की power even number, answer should be in plus. तो माइनस में कितना है हमारा, के अपॉन में two is equal to 24। इन दोनों का आप एलसीएम लोगे, 4 और 2 का एलसीएम कितना आता है स्टूडेंट्स, 4 और 2 का एलसीएम आएगा 4, सही है। 4 को आपने 4 से डिवाइड किया, क्वेश्चन आपका बचा 25, 21, 1 को 25 से किया 25, 4 को 2 से डिवाइड किया 2 2 से 4, 2 इंटू के करेंगे 2 के इज इक्वल टू कितना 24। समझ में आया? अब ये 4 जाएगा और इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो क्या होगा 25 minus two K is equal to 4 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 96, है ना। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, अ, minus two K is equal to 96 minus 25, तो माइनस का के या फिर नॉट माइनस का के, आप क्या करोगे, आप इसको यहीं छोड़ो, ठीक है, ये हो गया के, के इज इक्वल टू, आप इसको सॉल्व करोगे तो ट्वेंटी, सॉरी के इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास बचेगा 71 और अपॉन में कितना माइनस का 2, तो finally it would be, it would be K is equal to minus twenty, minus seventy one, minus seventy one upon two, ये आपकी के की वैल्यू हो जाएगी। तो this is how you can find value of K, A, P, Q, whatever it is, जो भी क्वेश्चन में आप फाइंड आउट कर सकते हो। बस आपको ये ध्यान रखना है दो चीजें, आपको क्या दिया है, आपको ये इंफॉर्मेशन दी हुई थी और ये इंफॉर्मेशन दी हुई थी और उससे आपको के फाइंड आउट करना था। तो हमने सिंपली क्या किया, यहां से हमने ये कोएफिशिएंट्स निकाले और इस इक्वेशन की जो डिमांड थी अल्फा प्लस बीटा वो हमने फाइंड आउट कर लिया इसकी हेल्प से और उसको इक्वेशन में पुट कर दिया, के को सेपरेट कर दिया। किसी भी वैल्यू को फाइंड आउट करने का ये तरीका होता है, उसको सेपरेट कर दो, आंसर आ जाएगा, जैसा कि यहां पर आ गया। तो आई होप तुमको ये क्वेश्चन क्लियर है। ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियोस अगर अच्छी लग रही हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, ठीक है, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, कमेंट भर भर के करो और मुझे बताओ कि ये टाइप के क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं, ठीक है। और अगर आपका कोई इंडिविजुअल डाउट हो तो वो भी कमेंट में लिख दो, उसके ऊपर वीडियो बन जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ। Till then take care of yourself. This is Pankaj Rai signing out.